अज मैं आपके साथ शेयर के भाए हुँ लछ्चा पराठा की रेस्पी तो चलिए अपनी रेस्पी स्टार्ट करते हैं एक बाउल में दो कप मेया लूंगी पह टी स्पॉन को चीनी बॉटी बल्स पून ऊइल एक करें kö देखिए सबी चीज़ें इच्छे से मिक्स हो गई हैं हम इसमें पानी डालते हैं और डो रेडी कर लेते हैं जैसे हम आम आटा गूनते हैं इसी तरह से इसको भी हम गूनते रहेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहेंगे और गूनते रहेंगे इसको ताकि पानी लिए था तूटे स्पून इस में मैदा डी करेंगे और ऊप्मिज़ कल दूडा दो इसमें कॉं फॅन् फॉरात करेंगे है इसको चेverse मिक्स कर दिए अजय है iend criteria अब हम दो को दो इस्तो में तकिम कर लेते हैं मास्ट सब्सक्राइब dim गरेयां इसके लिए में बड़ा पेड़ा चाहिए इस लिह ने इस इस कोम आने में से मौने से सकव दो पेड़े बनाए धरोल ने इन करह दो इसको rolling pin से लिए और रोटी की शेप दे हम भी दे देतेए चलिए देखिए इसको हमने रोटी की शेप में बेल दिये तो अब हमने जो घी का मिक्स्यर रेडी किया था हम इसके उपर वो ब्रश से लगाएंगे तो इससे क्या होगा कि हमारी जो परतें बनेंगी इसमें जो हमारे लच्छे बनेंगी पराटे की वापस में जुड़ेंगे नहीं इसके उपर अलका सा मेधा डस्ट करेंगे तो अब हम इससे स्ट्रिप्स में कट कर लेंगे यह जो हमने स्ट्रिप्स कट किया है इनको हम इस तरह से एक दूसरे के उपर रखेंगे इसको दुबारा से इकठा करके और फिर से इसका एक पेड़ा बना लेंगे इसको हाथ से इस तरह थोड़ा सा बढ़ा लेंगे इसका पेड़ा दुबारा से बना लेते हैं देखिए इस तरह से दुबारा से हमने पेड़ा बना लिए तो अब हम इसको 10 मिनिट के लिए दुबारा छोड़ देते हैं तो देखिए जो हमने पेड़ा बनाके रखा था उसको हम हाथ की मदद से पहला लेंगे चलिए हमारा पराठा रेडी है तो हम इसे सेखते हैं मैंने अब एक पैल लिए उसमें वन टीबल स्पून और हमने गी डाले तो गी मैट हो जएगा तो फिर हम इसमें पराठा एट करेंगे और इसको हम बिल्कुल लो फ्लैम पर कुक करेंगे दोनों साइट से ता कि पराठा जो है वो अंदर तक अच्छे से पक जए पराठे पर अच्छे से जब कलर आजएगा तो हम इसकी साइट चेंज करेंगे देखिए एक साइट से बड़ा अच्छे से कलर आगे है इसमें हम इसकी साइट चेंज करें और देखिए दूसरी साइट से भी बड़ा अच्छे से कलर आगे का और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए का थैंक यू